राशि मेष ओवरव्यू।
आज आपको अपने उग्र स्वभाव पर नियंत्रण रखना होगा, वरना दूसरे लोग आपसे दूरियां बना लेंगे। अपनी जिंदगी के मुद्दों को लेकर आप बहुत भावुक हो रहे हैं, लेकिन फिर भी अपने दिमाग को शांत रखें। याद रखें, अगर आप बेरुखी से पेश आएंगे तो दूसरों की नजर में आपकी छवि बिगड़ सकती है।
राशि मेष रोमांस।
आप अपने संबंध में रोमांच भरने के तरीके ढूंढ रहे हैं। आप अपने साथी की सभी जरूरतें पूरी करेंगे, क्योंकि इससे आपको भी खुशी मिलती है। आज आप देखेंगे कि जितना आप अपने साथी के लिए करते हैं, उससे ज्यादा वो वापस आपके लिए करने को तैयार है। इससे आपका संबंध अधिक गहरा होगा।
राशि मेष करियर।
आपके विरोधी कुछ भी कर लें, लेकिन आपको नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे। कुछ लोग व्यावसायिक तौर से आपको नुकसान पहुंचाना चाहेंगे, लेकिन आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। आप सुरक्षित रहेंगे। आप अपने काम में लगे रहें और इन छोटी-मोटी समस्याओं के कारण अपना संतुलन न खोएं।
राशि मेष फाइनेंस।
आप एक लाभकारी जमीन जायदाद संबंधी सौदा खरीदने वाले हैं, अतः अपनी आंखें खुली रखें, विशेषकर जमीन जायदाद के अच्छे सौदों के लिए। आपको एक महत्वपूर्ण जमीन का टुकड़ा हाथ लगने वाला है, इसलिए आप अपने नजदीक के दलाल से बातचीत कर अच्छी जमीनों की सूची तैयार करें।
राशि मेष हेल्थ।
ऊर्जा का स्तर ज्यादा होने की वजह से आप अपना काम एक ही पल में खत्म कर सकते हैं। आध्यात्म की मदद से आप तनाव और भावनात्मक विकारों से बच सकते हैं। आप थकावट भी महसूस कर सकते हैं, इसलिए सावधान रहें। आज आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा ताकि कोई भी बीमारी आपके पास न भटके।
राशि वृष ओवरव्यू।
अगर आपको लग रहा है कि कुछ बातों को लेकर आपके और आपके परिवार के लोगों के बीच कोई अनबन चल रही है, तो आज आपको उनको खत्म करने का प्रयास करना चाहिए। बिना किसी गलतफहमी के ये मुद्दा आसानी से सुलझ सकता है। आपको केवल संप्रेषण पर ध्यान देना चाहिए। देखते ही देखते सारी कड़वाहट खत्म हो सकती है।
राशि वृष रोमांस।
आपका आकर्षक व्यक्तित्व आज आपको आपकी मंजिल तक पहुंचा सकता है। आप आगे बढ़कर इस नए रिश्ते को अपनाएंगे और आपको इससे बहुत खुशी मिलेगी। नए पार्टनर के साथ जितना अधिक हो सके समय बिताएं। किसी यादगार पल को शेयर करना ना भूलें।
राशि वृष करियर।
आज उन लोगों के लिए बहुत अच्छा दिन है जिन्हें विदेश में व्यापार करने का अवसर मिला है। दूर बैठे साझेदारों से संबंधित व्यवसाय में भी लाभ होगा। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी अपने संपर्क मधुर बनाने की कोशिश करें। इस समय करियर संबंधी लाभ की आशा है।
राशि वृष फाइनेंस।
यदि आप गाड़ियों के उत्पादन या लेन देन के क्षेत्र में काम करते हैं, तब आपको अचानक धन लाभ होने की संभावना है।
खासकर ऑटोमोबाइल्स के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए आज का दिन विशेष शुभ है। आज के दिन मिलने वाले विशेष लाभों को लेकर आनंद करें।
राशि वृष हेल्थ।
आप अपने जीवन में संतुलन बनाने की कोशिश करें, क्योंकि तनाव आपको परेशान कर सकता है। आप कुछ शांति के पल भी निकालें ताकि आप आराम कर सकें और दिमाग को शांति मिले। अगर आप आराम करेंगे तभी आप सभी कार्य अच्छी तरह कर पाएंगे।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आप घर के कामों में बहुत व्यस्त रहेंगे। अचानक आपके मित्र आपसे मिलने आपके घर आ सकते हैं। इनके साथ खूब मजा लें, लेकिन आज आपको अपने काम पर भी ध्यान देना है, इसलिए काम व मस्ती के बीच संतुलन बना के रखें।
राशि मिथुन रोमांस।
शारीरिक संबंध आपस में खुशियां व जोश भर देंगे। आपको अपने दिल एवं आत्मिक सुख के लिए कुछ ऐसे ही अविस्मरणीय क्षणों की प्रतीक्षा थी। यदि आपका किसी से संबंध है तो बैठकर शांतिपूर्वक अपने साथी को बताएं, और यदि हल्की फुल्की दोस्ती ही कायम है तो अपनी इच्छा अनुसार कदम उठाएं।
राशि मिथुन करियर।
विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अपने सभी आवेदन जमा करने का है। आपको और ज्यादा इंतजार नहीं करना चाहिए और अंतिम तिथि का तो बिल्कुल भी नहीं। आज का दिन आवेदन के लिए श्रेष्ठ है और इसका लाभ उठाएं।
राशि मिथुन फाइनेंस।
जरूरत है कि आप व्यवसाय के नए विकल्प पर तुरंत और सकारात्मक ढंग से सोचें। इसका आपको बड़ा फायदा मिलेगा। आप इस विकल्प को अपनी मेहनत से हकीकत में बदल दीजिए। व्यवसाय में सफलता का मूल मंत्र यही तो है। थोड़े बहुत उतार चढ़ाव के साथ आपकी आर्थिक स्थिति लगातार ठीक होती जाएगी। कभी किसी छोटे मोटे बदलाव से चिंतित ना हो, क्योंकि आप अपनी मेहनत से ऐसे आर्थिक संकटों से तुरंत पार पा लेंगे।
राशि मिथुन हेल्थ।
शराब पीकर वाहन न चलाएं। दोनों काम एक साथ करने से आपको पछताना पड़ सकता है। आज सड़क दुर्घटना होने की संभावना ज्यादा है, इसलिए सतर्क रहिए। बाद में पछताने से अच्छा होगा कि आप पहले ही सावधान रहें।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आज आध्यात्म की ओर आपका रुझान अपनी चरम सीमा पर रहेगा, इसलिए समय निकालकर किसी धार्मिक स्थान पर जाएं। आज का दिन लंबे समय के लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए बहुत ही अच्छा है।
राशि कर्क रोमांस।
जिनके पार्टनर दूर रहते हैं, आज उनकी आश्चर्यजनक रूप से मुलाकात हो सकती है। कहीं बाहर के लिए अच्छी योजना बनाएं। आपको आज पता भी नहीं चलेगा कि आपका दिन कैसे बीत गया।
राशि कर्क करियर।
अपनी योजना को पूरा करने के लिए आपको अपने अधीनस्थ कर्मचारियों की सलाह पर भी ध्यान देना चाहिए। आपकी सफलता से सभी को लाभ मिल सकेगा। आपकी खुद को एक तरफ रखकर दूसरों के विचार से काम करने की क्षमता के कारण ही आपकी पूरी टीम को लाभ मिल सकेगा।
राशि कर्क फाइनेंस।
व्यापार में तगड़ा झटका लगने का भय है, इससे बचने की कोशिश करें। अच्छा तो यह रहेगा कि इस तात्कालिक झटके से अपने व्यवसाय को बचाने का प्रयास करें। एक लक्ष्य बनाकर उसे पाने का प्रयत्न करें। कुछ ऐसे कर्मठ और निष्ठावान लोगों के साथ जुड़िए जो आपको अपने व्यवसाय में नई ऊंचाई छूने में मदद करें।
राशि कर्क हेल्थ।
आज आप में काम करने की शक्ति थोड़ी कम रहेगी और थकावट भी महसूस करेंगे। किसी भी कार्य को पूर्ण करने के लिए आपको खुद से उत्साह दिखाना होगा। हिम्मत ना हारें, ये समय थोड़ी देर के लिए ही है जिसमें आप मानसिक और शारीरिक तनाव महसूस करेंगे। आप जल्दी ही पहले जैसे हो जाएंगे।
राशि सिंह ओवरव्यू।
इस समय आपका आकर्षण धर्म की ओर रहेगा। समाज सेवा से आपको मानसिक शांति मिलेगी। भाग दौड़ की जिंदगी को आराम देने का यही सही समय है। आपके हालात चाहे जैसे भी हों, अपना विश्वास बनाए रखें।
राशि सिंह रोमांस।
आज आपको अपने प्यार के रिश्ते में अचरज भरी बातें देखने को मिलेंगी। ऊपरी तौर पर कोई चीज कैसी लगती है, ये एक बात है, पर अगर आपको लगे कि मैं अपने पार्टनर के प्रति अविश्वास से भर गया हूं, तो सबसे पहले आप यह निश्चय कर लें कि क्या मैं उसके साथ अपना रिश्ता तोड़ने को तैयार हूं। आज आप अपने पार्टनर पर भरोसा बनाए रखें और समस्याओं को हाथ से निकलने से पहले खत्म करने की कोशिश करें।
राशि सिंह करियर।
यदि आप प्रबंधक हैं, तब आपको कार्यस्थल पर अपने कर्मचारियों के लिए सही और कार्यकुशल वातावरण बनाना होगा। ऐसा वातावरण बनाएं जिसमें हर कर्मचारी अपनी ओर से संस्थान के विकास के लिए प्रयासरत रहने की स्वतंत्रता पा सकें। दिन भर आपको चुनौतीपूर्ण कार्य मिलेंगे।
राशि सिंह फाइनेंस।
आप आज निवेश का कोई नया विकल्प तलाशेंगे। हो सकता है आप किसी ट्रेडिंग की सोचें या फिर ऑनलाइन शेयर बाजार में हाथ आजमाना चाहें। नए प्रयोग करने के लिए आज का दिन बुरा नहीं है, पर शेयर बाजार के उतार चढ़ाव पर आपको हर पल नजर रखनी होगी। ज्यादा जोखिम ना उठाएं, आप फायदे में रहेंगे।
राशि सिंह हेल्थ।
आज आप बाहर बैठकर ठंडी हवा का आनंद लें। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी, मगर हो सकता है कि आज आप थोड़ी सी परेशानी या तनाव भरे काम में थोड़े व्यस्त हो जाएं। आज आप अच्छा महसूस करेंगे क्योंकि तनाव कम होगा और तनाव कम रहने से सेहत अच्छी रहती है। आज अच्छी नींद लें ताकि कल सुबह आप ताज़ा महसूस करें।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आपका परिवार आपके लिए सहायता का स्रोत होगा। वो आपको हर प्रकार से मदद करने के लिए तैयार रहेंगे, इसलिए उनकी बात जरूर सुनें। आपके हित को ध्यान में रखते हुए ही वो आपको सलाह देंगे।
राशि कन्या रोमांस।
अगर हाल में आपको किसी दोस्त ने प्रस्ताव दिया है तो अच्छी तरह सोचें, जल्दी ना करें, क्योंकि यह रिश्ता आपके लिए एकाएक आया है। अपने दोस्तों व रिश्तेदारों के साथ विचार विमर्श करने के लिए कुछ समय मांगने में कोई हर्ज नहीं है।
राशि कन्या करियर।
आज के दिन आपको अपने समूह के सदस्यों का सहयोग लेना होगा। इसके लिए प्रेरणास्पद विचार साथ में रखने होंगे, जिससे समूह एक साथ चल सके। सभी को ये बता दें कि आपकी उनसे क्या अपेक्षाएं हैं, व उन्हें कैसे सारा काम करना है। दिन के अंत में काम न करने वालों को प्रेरणा मिलेगी।
राशि कन्या फाइनेंस।
यदि आप किराए के घर में हैं तो अपना घर खरीदने के लिए आज विज्ञापन देखने शुरू कर दीजिए, ताकि पता तो लगे कि आपके लिए किस तरह के घर उपलब्ध हैं। आपको लगेगा कि इसका भविष्य में अच्छा फायदा मिल रहा है, इसलिए अखबार उठाइए और विज्ञापन देखने शुरू कर दीजिए।
राशि कन्या हेल्थ।
किसी संक्रमण या फिर कोल्ड होने के कारण आपकी सेहत थोड़ी नाजुक हो सकती है। अच्छा खाना और आराम करके आप इस बीमारी से लड़ सकते हैं। मदिरा और मिठाइयों से दूर रहें। ऐसा करने से आप अच्छा महसूस करेंगे।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप खुद को कोई खुशखबरी सुनने के लिए तैयार कर लें। आज आपको किसी अपने से कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। आज आप पूरे दिन बहुत अच्छे मूड में रहेंगे। ऐसे वक्त का प्रयोग आप अपनों के साथ मजे करने के लिए कर सकते हैं।
राशि तुला रोमांस।
अपने पार्टनर की खोज में आपका उत्साह चरम पर है। पिछले दिनों इस काम में आपको सफलता नहीं मिली, पर आज आपके होने वाले पार्टनर के पारिवारिक सदस्य आपके लिए तैयार बैठे हैं। आज आप इस तरफ पूरा ध्यान दें, परिणाम आपके लिए आनंददायक होगा।
राशि तुला करियर।
आज आप पाएंगे कि जिस वैकल्पिक मार्ग को आप खोज रहे थे वो आपको मिल सकता है। खासकर चिकित्सा के क्षेत्र में यदि आप वैकल्पिक चिकित्सा के किसी अवसर की तलाश कर रहे हैं तो वो आज पूर्ण होगी। हो सकता है कि एलोपैथिक चिकित्सा आपके लिए ठीक न हो और आप वैकल्पिक तथा आयुर्वेदिक चिकित्सा की ओर जाना चाहते हों।
राशि तुला फाइनेंस।
आप बढ़िया काम कर रहे हैं। अपने अच्छे काम के लिए खुद का थोड़ा सम्मान कीजिए। बैंक से ज्यादा नहीं, कुछ पैसे अपने लिए निकालिए, कहीं घूमिए फिरिए, थोड़ा मनोरंजन कीजिए। बहुत दिनों से केवल अपने काम में ही व्यस्त थे, आज सब कुछ भूलकर जीवन का आनंद उठाइए। कल फिर से काम में जुड़ेंगे तो बहुत अच्छा अनुभव करेंगे।
राशि तुला हेल्थ।
तनाव स्तर में आए सकारात्मक बदलाव की वजह से आज आप अच्छा महसूस करेंगे। अच्छा और संतुलित भोजन, आराम और कुछ व्यायाम आपके लिए फायदेमंद रहेंगे। जो लोग पाचन क्रिया की परेशानी से जूझ रहे हैं वो आज देखेंगे कि इस परेशानी के लक्षण खत्म हो जाएंगे और फिर से आप अच्छा महसूस करने लगेंगे।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज आपका रुझान आध्यात्म की ओर रहेगा।
अपने असली रूप को पहचानें और आध्यात्मिक ज्ञान को बढ़ाने की कोशिश करें। इस राह पर चलने से आपको बहुत लाभ होगा और शांति भी मिलेगी। इससे आपके स्वास्थ्य में भी सुधार आएगा।
राशि वृश्चिक रोमांस।
आपके संबंधों में पिछले कुछ समय से कोहरा छा गया है। आप व आपका साथी मानसिक तौर पर साथ नहीं हैं। आज आपको अपने प्रयासों द्वारा संबंध सुधारने का मौका मिलेगा।
राशि वृश्चिक करियर।
आपने अपने लिए जो लक्ष्य निर्धारित किए हैं, आप उन्हें आसानी से प्राप्त कर पाएंगे। विद्यार्थी हालांकि मौज मस्ती के मूड में हैं, लेकिन ये केंद्रित होकर पढ़ने का समय है। आज आपका ध्यान कुछ भटका रहेगा, लेकिन सफलता पाने के लिए आपको फिलहाल मेहनत करनी चाहिए। अगर इस समय आप मेहनत करेंगे तो भविष्य में आपको इसका लाभ ही मिलेगा।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
आज का दिन आपके लिए भाग्यशाली है। अंततः आज आप खुद को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर महसूस करेंगे। आप मेहनत तो काफी समय से कर रहे थे, पर पैसा नहीं जुटा पा रहे थे। ना चाहते हुए भी पैसे खर्च हो जाते हैं। आज वह दिन है कि आप अपने खर्चे और आय का ठीक से लेखा जोखा कर लें। इसका भविष्य में फायदा मिलेगा।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आपका मन अपना मनपसंद भोजन बनाने को करेगा। आप खूब मस्ती करेंगे और ऊर्जा का स्तर भी ज्यादा रहेगा। आज आप मस्ती करें, क्योंकि आज आपकी सेहत एकदम टिप टॉप रहने वाली है।
राशि धनु ओवरव्यू।
आपकी स्वच्छंद सोच आज एक खास जगह बनाने में आपकी मदद करेगी। आज आप चाहे कुछ भी करें, लेकिन अपने अंदर की आवाज के बताए रास्ते पर ही चलें। आप वो इंसान हैं जो कभी भी खतरा मोल लेने से नहीं डरते। आप इसी तरह आगे बढ़ते रहें और आप पाएंगे कि जो लोग आपकी निंदा कर रहे थे वो भी अब आपके साथ ही हैं।
राशि धनु रोमांस।
अगर आप अपने पार्टनर की खोज में हैं तो आज का दिन आपके लिए थोड़ी निराशा लाएगा। आपको इस वक्त सही पार्टनर नहीं मिल सकता है, फिर भी अंततः आप अपने अभियान में सफल होंगे। कोई ऐसा मिलेगा जो आपके पार्टनर तक पहुंचने में आपका सहायक साबित होगा।
राशि धनु करियर।
आज उन लोगों के लिए अच्छा दिन है जिनकी नौकरी अभी छूट गई है। आप जानते हैं कि ये बेरोजगारी अनपेक्षित है, लेकिन ये ज्यादा दिनों तक नहीं रहेगी। एक अच्छी नौकरी के लिए अवसर पाने होंगे, समय देना होगा और आपका भाग्य आपके साथ चलेगा। आपको आज जो भी अच्छा अवसर मिलता है उसका पूरा लाभ उठाएं।
राशि धनु फाइनेंस।
आर्थिक क्षेत्र में आपकी स्थिति थोड़ी डामाडोल रहेगी, लेकिन आप इस स्थिति से आसानी से निपट लेंगे। अपने सीनियर अधिकारियों से मधुर संबंध बनाकर रखें। आपकी कार्यशैली बहुत अच्छी है, फिर भी कई बार लोगों को आपकी बातें चुभ जाती हैं। इससे आपका ही आर्थिक नुकसान है, इसलिए अपने काम पर ध्यान दें, शांत रहें।
आप तरक्की करेंगे और जब आपकी बारी आएगी तो आपकी पदोन्नति भी होगी।
राशि धनु हेल्थ।
आज आप राहत की सांस ले सकते हैं, क्योंकि आज आपकी सेहत और मूड दोनों ही बढ़िया रहने वाले हैं। आज आप पूरे दिन खुश रहेंगे, मगर लापरवाही ना करें, वह अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए व्यायाम ज़रूर करें।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज के लिए आपका मूल मंत्र है विश्वास। आपको ये जानने की कोशिश करनी चाहिए कि आप अपने ही प्रियजनों को, जो कि आपसे प्यार करते हैं, पर विश्वास करने में हिचक क्यों रहे हैं? बल्कि आपको अपने परिजनों और नजदीकी दोस्तों पर पूरा भरोसा करना चाहिए। अपने रिश्तों में शक को न आने दें।
राशि मकर रोमांस।
ये भली प्रकार जान लीजिए कि आपकी शारीरिक आवश्यकता आज भली प्रकार पूरी न हो सकेगी। अनावश्यक ज़ोर डालने पर बाद में आपको खेद होगा। वर्तमान परिस्थितियों में अपनी आवश्यकताओं को समझदारी पूर्वक दबाएँ और अपने ध्यान को सही जगह केंद्रित करें।
राशि मकर करियर।
आज शायद आप अपने पारिवारिक व्यवसाय से जुड़ने के बारे में सोचेंगे। पहले आप इस प्रस्ताव को लेकर कुछ घबराए हुए थे, लेकिन अब आपको ये प्रस्ताव अच्छा लगने लगा है। आप पूरा भरोसा रखें, अगर आप इस समय इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लेते हैं तो बाद में आपको पछतावा नहीं होगा। यह आपका सबसे बेहतर चुनाव होगा।
राशि मकर फाइनेंस।
यदि आपने किसी कर्ज के लिए आवेदन कर रखा है तो आज उधर से अच्छी खबर मिल सकती है। इसमें देर लगी, पर आपके सब्र का फल मीठा निकला। इस रकम को समझदारी से खर्च करें और जो मदद आपको मिल रही है, उसे अनाप शनाप गंवाना भी ठीक नहीं। हाँ, कर्ज उतना ही ठीक जितना आप आसानी से चुका सकें।
राशि मकर हेल्थ।
आज आप महसूस करेंगे कि आपके अंदर ऊर्जा और आत्मविश्वास का स्तर ज़्यादा बना रहेगा। आज आप अपना ध्यान ज़्यादा काम करने में लगाएँगे। दूसरे लोग आपके आत्मविश्वास को महसूस करेंगे।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आप कुछ दिनों से समझ नहीं पा रहे कि आपको क्या करना है, लेकिन आपकी सोच में स्पष्टता आ ही जाएगी। इस अवसर का फ़ायदा उठाते हुए आज आप सभी रुके हुए काम कर लें। जल्दी से उन सभी विचारों को एक कागज़ पर लिखें जो आपके दिमाग में आ रहे हैं, वरना हो सकता है आप उन्हें भूल जाएँ।
राशि कुंभ रोमांस।
आज आप अपने साथी के साथ बैठकर दोनों के संबंध के शुरुआती दौर को याद करेंगे। एक दूसरे के प्रति आकर्षित हो प्रेम की वो पहली शुरुआत थी। याद रखें, लंबे समय तक चलने वाला प्रेम प्रसंग जीवन में ठहराव व खुशी लेकर आता है।
राशि कुंभ करियर।
ऑफ़िस में बहुत काम करने के बाद आज आप पाएँगे कि अब आप पर काम का बोझ कुछ कम है। आज का दिन सामान्य ही है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से काम के बोझ तले दबे रहने के कारण अब आप राहत महसूस कर रहे हैं। उन चीज़ों को भी पकड़ने की कोशिश करें जो कि दूसरी तरफ़ से आपके पास आ रही हैं।
राशि कुंभ फाइनेंस।
घर या गाड़ी के लिए कर्ज लेना चाहते हैं तो आवेदन करने के लिए आज का दिन अच्छा है। कार खरीदने की योजना है तो आज खरीद लें, दिन अच्छा है। आपको लगेगा कि बड़ी खरीदारी से आपके जीवन स्तर में अच्छा बदलाव आया है।
राशि कुंभ हेल्थ।
आप कुछ दिनों से ज्यादा व्यस्त चल रहे हैं, इसलिए अब आराम करने का समय है। आप बिना बात छोटी चीजों के लिए भाग दौड़ न करें, वरना परेशान हो सकते हैं। आप तैयार रहें और पिक्चर देखें, तभी आपका शरीर भी ठीक रहेगा।
राशि मीन ओवरव्यू।
आज आप कुछ समय से घर पर चल रहे झगड़ों को सुलझाकर चैन की सांस लेंगे। आज आप घर पर ही रहकर घर वालों के साथ बातें करें और खूब मजा लें। ये छोटी-छोटी बातें आपके रिश्ते को और मजबूत बनाएंगी। आप अपने दोस्तों के साथ बिताए सुनहरे पलों को याद कर खुश होंगे।
राशि मीन रोमांस।
रोमांटिक पक्ष में सावधानी की आवश्यकता है, क्योंकि लड़ाई झगड़े व नोकझोंक की पूरी आशंका है। आप अपने बोलने पर संयम रखकर स्थिति को सामान्य रख सकते हैं। यदि साथी खराब मूड में हो तो क्रोध में आकर संबंधों को और ना बिगाड़ें।
राशि मीन करियर।
आज आपको अपने कार्यक्षेत्र में हुए बदलाव के बारे में सोचकर ये निर्णय लेना चाहिए कि आप इनका लाभ कैसे उठा सकते हैं। अपनी नजर अपने लक्ष्य पर रखें व उसकी दिशा में केंद्रित होकर काम करते रहें। कोई आपको अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने से नहीं रोक सकेगा।
राशि मीन फाइनेंस।
अगर आप व्यवसाय में हैं तो आज कोई नई योजना शुरू करने से पहले सावधान रहें। कोई ऐसा काम तो आज कतई शुरू न करें जिसमें मोटी लागत आ रही हो, क्योंकि आज का दिन ऐसा काम शुरू करने के लिए ठीक नहीं है। या तो कोई ऐसा काम शुरू कीजिए जिसमें लागत मामूली हो, या फिर अच्छे निवेशक के साथ काम शुरू करने के लिए कुछ दिन रुक जाइए।
राशि मीन हेल्थ।
आज आप सेहत को लेकर थोड़ा लड़खड़ा सकते हैं। आज आप सेहत को लेकर थोड़ा लड़खड़ा सकते हैं, मगर कोई अच्छी खबर मिल जाने के बाद मानसिक तनाव कम हो जाएगा, जिसकी वजह से आप अच्छा महसूस करेंगे। अपने अच्छे स्वास्थ्य का आनंद उठाते हुए व्यायाम और ताज़ी हवा का भी लुत्फ उठाएं।